जय हिंद साथियों, नमस्कार। स्वागत है मित्र आप सभी का आपके अपने चैनल पर। तो आप लोग फटाफट जुड़ जाएं, आपकी क्लास स्टार्ट हो चुकी है जो कि UP POLICE ASSITANT OPRETOR और हेड ऑपरेटर के लिए चलाई जा रही है। ये हिंदी का टेस्ट नंबर इकतालीस है। इससे पहले मैंने चालीस तक अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल में प्लेलिस्ट बना दी गई है, आप जाकर क्रमवार अध्ययन कर लें। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टेस्ट चल रहा है जो कि असिस्टेंट ऑपरेटर और हेड ऑपरेटर के लिए है। बाकी क्लासेस भी चल रही है, थ्योरी की क्लास भी चल रही है। आपको एक भी क्लास मिस नहीं करना है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लास रहती है मित्र। तो आप लोग फटाफट क्लास को शेयर कर दें मित्र। जिसने वीडियो को लाइक नहीं किया है फटाफट लाइक कर दें, फटाफट क्लास को शेयर कर दें ताकि आज की इस क्लास को स्टार्ट कर सकें हम। क्लास स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने रखते हैं, सभी भाई बहन बता देंगे फर्स्ट का राइट आंसर क्या हो जाएगा। भाषा की मूल इकाई है, भाषा की मूल इकाई क्या है? क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपके सामने, फटाफट बता देंगे फर्स्ट का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही, अगर आपसे पूछे भाषा की मूल इकाई या भाषा की सबसे छोटी इकाई तो ध्वनि होती है। Right answer option number B बिल्कुल सही हो जाएगा। और ध्वनि को मित्र वर्ण भी कहा जाता है। भाषा की मूल इकाई या भाषा की सबसे छोटी इकाई जो है ये ध्वनि होती है, ध्वनि को वर्ण भी कहा जाता है। इसलिए right answer option number B जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी वाले। अगर आपसे पूछा जाता भाषा की सार्थक इकाई क्या है, भाषा की सार्थक इकाई पूछता तो आप ध्वनि नहीं लगाएंगे तो फिर क्या होगा, भाषा की सार्थक इकाई जो है मित्रों ये वाक्य होता है। ठीक है, भाषा की सार्थक इकाई जो है ये वाक्य होता है और भाषा की मूल इकाई जो है ये ध्वनि या वर्ण होती है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है आपके सामने, इसका राइट आंसर बताना है। भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने, फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? वर्ण या ध्वनि कहलाती है। Right answer option number B जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं। नेक्स्ट है आपके सामने, वर्णों के कितने भेद हैं? वर्णों के कितने भेद हैं? क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपके सामने, फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल सही, वर्णों के दो भेद होते हैं। Right answer option number C जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं। कौन कौन? स्वर और व्यंजन। स्वर और व्यंजन जो है ये वर्ण के भेद होते हैं। Right answer option number C जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हो मित्र। नेक्स्ट है आपके सामने, इसका राइट आंसर बताना है। सा का उच्चारण स्थान है। अठारह जून दो हजार अठारह के द्वितीय पाली में पूछा गया क्वेश्चन है, फटाफट बता देंगे सा का उच्चारण स्थान क्या है। तो बिल्कुल सही जो भी भाई बहन बता रहे हैं फोर का तालु बिल्कुल सही बता रहे हैं। सा का उच्चारण स्थान जो है ये तालु होता है। Right answer option number B बिल्कुल सही हो जाएगा मित्र। नेक्स्ट है आपके सामने, इसका राइट आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने, फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। कौन से शब्द में रा व्यंजन नहीं है?
कौन से शब्द में रा व्यंजन नहीं है? फटाफट बता देंगे क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर क्या हो जाएगा। फाइव का जो भी भाई बहन बता रहे हैं मातृभूमि, बिल्कुल सही बता रहे हैं मातृभूमि में मित्र रा व्यंजन नहीं है। अगर इसका वर्ण विन्यास किया जाए, यहाँ लिखा है मित्र ध्यान दीजिएगा, वर्ण विन्यास करने पर मा आ ता री भा उ मा ई से मिलकर बना है मातृभूमि। इसमें रा व्यंजन नहीं है, जबकि मातृ और कर्म और मूर्धा में रा व्यंजन आ रहे हैं मित्र। इसमें पूछा गया था रा व्यंजन किसमें नहीं है, तो मातृभूमि में जो है मित्र ये रा व्यंजन नहीं है। Right answer option number D जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है, फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। कौन सा व्यंजन नासिक द्वारा उच्चारित होता है? नासिक व्यंजन आपको बताना है, फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। सिक्स का जो भी भाई बहन बता रहे हैं ड़ा बिल्कुल सही बता रहे हैं। ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। जो भी भाई बहन बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। स्वर रहित व्यंजन जब स्वर सहित व्यंजन से मिलता है तब क्या कहलाता है? यानी आपको बताना है जब स्वर रहित व्यंजन स्वर सहित यानी जिसमें स्वर हो उससे मिलता है तो यह क्या कहलाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही क्या कहलाता है, जब स्वर रहित व्यंजन स्वर सहित व्यंजन से मिलता है तो संयुक्ताक्षर कहलाता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। संयुक्ताक्षरों की संख्या जो है मित्र ये चार होती है। कौन कौन? छ, त्रिज्ञा और स्रा जो है ये संयुक्ताक्षर होते हैं। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। जो भी भाई बहन बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आपके सामने निम्न में तालव्य ध्वनि है। तालव्य ध्वनि कौन सी है? फटाफट बता देंगे। क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर क्या हो जाएगा। एट का बिल्कुल सही मित्र, बिल्कुल सही है। एट का जो भी भाई बहन बता रहे हैं सा बिल्कुल सही बता रहे हैं। तालव्य ध्वनि कौन सी है? सा जो है ये तालव्य ध्वनि है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है, फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। निम्न में कौन सा वर्ण आघोष है? आघोष आपसे पूछ रहा है, ध्यान दीजिएगा, फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। आज के क्वेश्चन जो है मित्र काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर नाइन का जो भी भाई बहन बता रहे हैं आ बिल्कुल का बिल्कुल सही बता रहे हैं मित्र। का जो है ये अघोष वर्ण है। आपको पता है वर्ण के प्रथम एवं द्वितीय वर्ण और उसमें व्यंजन सा सा ये जो है मित्र ये सारे अघोष होते हैं और सा घोष जो है वर्ग के तृतीय, चतुर्थ और पंचम जो है ये सघोष या घोष होते हैं। लेकिन आपसे पूछा गया आघोष वर्ण कौन सा है, तो आघोष जो है वर्ण के प्रथम एवं द्वितीय वर्ण होते हैं। तो इसमें कौन सा होगा? का इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो भी भाई बहन बता रहे हैं का बिल्कुल सही बता रहे हैं। नेक्स्ट है आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है आपके सामने क्वेश्चन नंबर टेन, फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। निम्न में सर्वनाम है, सर्वनाम कौन सा है? फटाफट बता दो टेन का राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल सही सर्वनाम आप जो है मित्र ये सर्वनाम है। Right answer option number B बिल्कुल सही हो जाएगा। जो भी भाई बहन बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही बता रहे हैं। नेक्स्ट है आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन, फटाफट बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा। निम्नलिखित वाक्य में सर्वनाम के रूप में क्या प्रयोग किया गया है? वाक्य आपके सामने ऐसा भी हो सकता है, इसमें कौन सा जो है सर्वनाम के रूप में भी प्रयोग होता है? फटाफट बता देंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही जो भी भाई बहन बता रहे हैं ऐसा ऐसा सर्वनाम है, बिल्कुल सही बता रहे हैं। ऐसा जो है मित्र ये यौगिक सर्वनाम है। यहाँ पूछा गया था सर्वनाम के रूप में क्या प्रयोग किया जा सकता है, वाक्य आपके सामने था, ऐसा भी हो सकता है, इसमें कौन सा शब्द है जो सर्वनाम के रूप में प्रयोग हो सकता है, तो ऐसा जो है ये सर्वनाम के रूप में प्रयोग हो सकता है क्योंकि ये यौगिक सर्वनाम है, इसलिए right answer option number D बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। सीधा शब्द का निम्नलिखित में से किस रूप में प्रयोग नहीं किया जा सकता? सीधा शब्द का निम्नलिखित में से किस रूप में प्रयोग नहीं किया जा सकता आपसे पूछ रहा है मित्र, ध्यान दीजिएगा, फटाफट बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। नहीं किया जा सकता आपसे पूछ रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। तो बिल्कुल सही, सीधा का प्रयोग क्रिया विशेषण के रूप में भी किया जा सकता है, संज्ञा के और विशेषण के, लेकिन सर्वनाम के रूप में नहीं प्रयोग किया जा सकता। Right answer option number C जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही, क्योंकि सर्वनाम जो है ये संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं, इसलिए इसे सीधा सर्वनाम के रूप में प्रयोग नहीं किया जा सकता है मित्र। Right answer option number C जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं। नेक्स्ट है आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। कौन सर्वनाम का कौन सर्वनाम का गुणवाचक शब्द दिए गए विकल्पों में से चिन्हित कीजिए, यानी जो कौन है इसका गुणवाचक ही क्या होगा, फटाफट बता देंगे। क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल सही है, कौन का गुणवाचक क्या होगा, कैसा हो जाएगा। Right answer option number B जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। निम्नलिखित में से कौन सा सर्वनाम पद चिन्हित कीजिए। सर्वनाम पद कौन सा है फटाफट बता देंगे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा।
सर्वनाम आपसे पूछ रहा है तो बिल्कुल सही क्वेश्चन नंबर चौदह का जो भी भाई बहन बता रहे हैं, वह बिल्कुल सही बता रहे हैं, वह जो है सर्वनाम है राधा और विशेषण जो है, विभीषण जो है मित्र, राधा और विभीषण जो है, ये क्या है, ये संज्ञा हो जाएँगे, सुंदर जो है, ये विशेषण हो जाएँगे। इसलिए पूछा गया था सर्वनाम तो बिल्कुल सही वह जो है सर्वनाम है। Right answer option number B बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपके सामने है, फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। निम्न में सर्वनाम है, सर्वनाम कौन सा है फटाफट बता देंगे राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर पंद्रह। तो बिल्कुल सही पंद्रह जो का जो भी भाई बहन बता रहे हैं कुछ बिल्कुल सही बता रहे हैं, कुछ जो है निश्चयवाचक सर्वनाम है मित्र। Right answer option number C बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है, फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। यह मकान मेरे भाई का है, रेखांकित पद है, यह जो है ये क्या है? यह मकान मेरे भाई का है, यानी यह जो है ये क्या है फटाफट बता देंगे क्वेश्चन नंबर सोलह का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही यह जो है संकेतवाचक सर्वनाम विशेषण है। Right answer option number B बिल्कुल सही हो जाएगा। जो भी भाई बहन बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही बता रहे हैं। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। पुरुषवाचक सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? पुरुषवाचक सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? क्वेश्चन नंबर सत्रह आपके सामने फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही सत्रह का जो भी भाई बहन बता रही हैं तीन बिल्कुल सही बता रहे हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? तीन भेद होते हैं। ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। हम ताजमहल देखने जाएँगे, रेखांकित पद है। हम ताजमहल देखने जाएँगे, रेखांकित पद है, यानी हाँ हम जो है ये कौन सा सर्वनाम है? क्वेश्चन नंबर अठारह आपके सामने फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल सही हम जो है मित्र ये पुरुषवाचक सर्वनाम है। Right answer option number B बिल्कुल सही हो जाएगा। जो भी भाई बहन बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही बता रहे हैं। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपके सामने सभी भाई बहन बता देंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। मैं जा रहा हूँ, उसके बाद खाली स्थान दिया गया है, चिंता मत करना। मैं जा रहा हूँ, उसके बाद खाली स्थान दिया गया है, चिंता मत करना। इसमें क्या फील हो सकता है? क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपके सामने फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही, मैं जा रहा हूँ, मेरी चिंता मत करना। Right answer option number C बिल्कुल सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। निम्नलिखित में से कौन पुरुषवाचक सर्वनाम है? कौन सा पुरुषवाचक सर्वनाम है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपके सामने फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा।
तो बिल्कुल सही ट्वेंटी का जो भी भाई बहन बता रहे हैं, तू बिल्कुल सही बता रहे हैं, तू जो है मित्र ये पुरुषवाचक सर्वनाम है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। जो भी भाई बहन बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। क्या जो है मित्र ये क्या है? प्रश्नवाचक सर्वनाम है, जो है संबंधवाचक सर्वनाम हो जाएगा, कोई जो है अनिश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा। यहाँ पूछा गया था पुरुषवाचक सर्वनाम, तो तू जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है आपके सामने, फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। आज की क्वेश्चन जो है मित्र काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज मित्र वीडियो को लाइक कर देना। जिसने वीडियो को शेयर नहीं किया है प्लीज कर दीजिए मित्र। हम लोग आपके लिए इतना मेहनत करते हैं तो आप भी हमारे लिए कुछ भी तो कर सकते हो, कम से कम वीडियो को लाइक और शेयर तो कर ही सकते हो मित्र। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन आपके सामने, फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। खाली स्थान दिया गया है में उत्तम पुरुष के संप्रदान कारक का एक वचन रूप नहीं है, यानी मैं जो है ये संप्रदान कारक का एक वचन रूप इसमें से कौन सा नहीं है आपसे पूछ रहा है। ध्यान दीजिएगा, फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही, मुझको भी होता है, मुझे भी होता है, मेरे लिए भी होता है, लेकिन मेरे नहीं होता। ऑप्शन नंबर ये जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हो मित्र। नेक्स्ट है आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू आपके सामने, फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। निम्न में कौन सा शब्द विशेषण है? कौन सा शब्द विशेषण है आपसे पूछ रहा है। ट्वेंटी टू आपके सामने, सभी भाई बहन बता देंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही जो भी भाई बहन बता रहे हैं चमकीला, बिल्कुल सही बता रहे हैं चमकीला जो है मित्र ये विशेषण है। Right answer option number B बिल्कुल सही हो जाएगा। तो बिल्कुल सही जो भी भाई बहन बता रहे हैं चमकीला बिल्कुल सही बता रहे हैं। आगरा जो है मित्र ये व्यक्तिवाचक संज्ञा है। लिखना जो है ये क्या होगी, क्रिया हो जाएगी। कुछ जो है मित्र ये सर्वनाम है, कौन सा सर्वनाम है, अनिश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा। तो इसमें पूछा गया था विशेषण, तो चमकीला जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं। नेक्स्ट आपके सामने निम्न में विशेषण शब्द है, विशेषण कौन सा है, फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही तेईस का जो भी भाई बहन बता रहे हैं शांत, बिल्कुल सही बता रहे हैं। शांत जो है मित्र ये विशेषण है। दौड़, बुढ़ापा और क्रोध जो है ये भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आएगी, लेकिन शांत जो है ये विशेषण हो जाएगा। Right answer option number D twenty five का जो ट्वेंटी थ्री का जो भी भाई बहन बता रहे हैं शांत, बिल्कुल सही बता रहे हो मित्र। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है, फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द विशेषण है, कौन सा शब्द विशेषण है, फटाफट बता देंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का राइट आंसर क्या हो जाएगा।
बिल्कुल सही, अनुशासित जो है मित्र, ये विशेषण शब्द है। Right answer option number D बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। जैसा काम वैसा दाम में जैसा किस व्याकरणात्मक कोटि का है? जैसा जो है ये क्या है? फटाफट बता दो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का राइट आंसर क्या हो जाएगा? फटाफट बताएँगे जैसा जो है ये क्या है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव आपके सामने फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन राइट आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल सही, जैसा जो है मित्र ये क्या है? विशेषण है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं, बिल्कुल सही है मित्र। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स इसका राइट आंसर बताना है। फटाफट बता देंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स अभ्यास का विशेषण रूप है। अभ्यास का विशेषण रूप क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स आपके सामने फटाफट बताएँगे। बिल्कुल सही, अभ्यास का विशेषण जो है अभ्यासी होगा। Right answer option number B बिल्कुल सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं। नेक्स्ट आपके सामने निशा का विशेषण रूप है, इसमें गलती मत करना मित्र। निशा का विशेषण रूप क्या होता है? फटाफट बता देंगे राइट आंसर क्या होगा। बिल्कुल सही ट्वेंटी सेवन का जो भी भाई बहन बता रहे हैं नेस, बिल्कुल सही बता रहे गलती मत करना, निशाचर, निशीत या निशांत नहीं होगा। निशा का विशेषण जो है ये नेस होता है। Right answer option number D वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएँगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट आपके सामने है, फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। माँ ने पिता पिताजी से सामान मंगवाया, यहाँ क्रिया का कौन सा रूप है? यहाँ क्रिया का कौन सा रूप है? माँ ने पिताजी से सामान मंगवाया, तो बिल्कुल सही अट्ठाईस का जो भी भाई बहन बता रहे हैं प्रेरणार्थक क्रिया बिल्कुल सही बता रहे हैं। ऑप्शन नंबर डी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएँगे। जहाँ कर्ता स्वयं काम ना कर कर किसी से प्रेशर देकर करवाता है मित्र, तो वहाँ प्रेरणार्थक क्रिया हो जाती है। Right answer option number D बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। यदि दौड़ना अक्रमक क्रिया है तो इसकी प्रेरणार्थक क्रिया क्या होगी? यदि दौड़ना जो है ये अक्रमक क्रिया है तो इसकी प्रेरणार्थक क्रिया क्या हो जाएगी? फटाफट बता देंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का राइट आंसर क्या होगा। बिल्कुल सही ट्वेंटी नाइन का जो भी भाई बहन बता रहे हैं दौड़ना का प्रेरणार्थक क्रिया दौड़वाना बिल्कुल सही बता रहे हैं। ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। जो भी भाई बहन बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही होगा मित्र। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। यदि ओढ़ना अक्रमक क्रिया है तो इसकी प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया क्या होगी? प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया आपसे पूछ रहा है क्वेश्चन नंबर तीस आपके सामने, फटाफट बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा।
ओढ़ना अकर्मक क्रिया है तो इसकी प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया क्या हो जाएगी? ओढ़ाना हो जाएगी। ओढ़वाना जो है ये द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया हो, हो जाएगी मित्र। लेकिन पूछ रहा है प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया तो क्या हो जाएगी? उड़ाना। बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। जो भी बहन भाई बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही। नेक्स्ट है आपके सामने इसका राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर इकतीस, इसका राइट आंसर बताना है। निम्न में प्रेरणार्थक क्रिया है, इकतीस का बता देंगे राइट आंसर क्या होगा। प्रेरणार्थक क्रिया कौन सी है? तो बिल्कुल सही इकतीस का जो भी भाई बहन बता रहे हैं, जगाना जो है ये प्रेरणार्थक क्रिया है, बिल्कुल सही ऑप्शन नंबर बी वाले बिल्कुल सही हो जाएँगे। नेक्स्ट है आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। निम्न में प्रेरणार्थक क्रिया कौन सी है? क्वेश्चन नंबर बत्तीस है आपके सामने, बिल्कुल सही गिराना जो है ये प्रेरणार्थक क्रिया है। Right answer option number C बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। राम लक्ष्मण से पत्र लिखवाता है, इस वाक्य में क्रिया का कौन सा रूप है? निम्नलिखित में से सही उत्तर चुने। राम लक्ष्मण से पत्र लिखवाता है, इस वाक्य में क्रिया का कौन सा रूप है? फटाफट बता देंगे। तैंतीस का राइट आंसर क्या होगा? तो बिल्कुल सही लिखवाता जो है मित्र ये प्रेरणार्थक क्रिया है। Right answer option number B बिल्कुल सही होगी। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है क्वेश्चन नंबर चौंतीस। क्वेश्चन नंबर चौंतीस आपके सामने है, फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। जागना मूल रूप क्रिया का प्रथम प्रेरणार्थक रूप क्या होगा? जागना जो है मूल क्रिया है, इसका प्रथम प्रेरणार्थक क्या होगा? फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, प्रथम प्रेरणार्थक रूप क्या होगा आपसे पूछ रहा है। बिल्कुल सही मित्र, बिल्कुल सही। चौंतीस का जो भी भाई बहन बता रहे हैं, जगवाना जो है ये द्वितीय प्रेरणार्थक हो जाएगी, लेकिन प्रथम पूछा गया है तो जगाना इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर ये जो भी भाई बहन बता रहे हैं चौंतीस का बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस आपके सामने, फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। हथियाना चिकनाना किस प्रकार की क्रिया है? हथियाना चिकनाना किस प्रकार की क्रिया है? फटाफट बता देंगे क्वेश्चन नंबर पैंतीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही नाम धातु क्रिया है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। आपको पता है मित्र, संज्ञा सर्वनाम तथा विशेषण से मिलकर बनने वाली क्रिया को नाम धातु क्रिया कही जाती है। तो यहाँ हथियाना और चिकनाना जो है ये नाम धातु क्रिया हो जाएगी। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये वाले बिल्कुल सही हो जाएँगे। नेक्स्ट है आपके सामने हथियाना में कौन सी क्रिया है? अभी मैंने आपको बताया हथियाना जो है ये नाम धातु क्रिया है। Right answer option number D बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। निम्नलिखित वाक्य में रेखांकित किए किए हुए भाग में कौन सा पदबंध है?
वाक्य आपके सामने असहाय की बात आजकल नहीं सुनी जाती, ये बता दीजिए कौन सा पदबंध है। ये रेखांकित है, इसे बताना है कौन सा पदबंध है। फटाफट बता देंगे राइट आंसर क्या होगा। बिल्कुल सही सैंतीस का जो भी भाई बहन बता रहे हैं क्रिया, बिल्कुल सही बता रहे हैं क्रिया पदबंध है। Right answer option number D बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। निम्नलिखित वाक्य में क्रिया पदबंध क्या है? निम्नलिखित वाक्य में क्रिया पदबंध क्या है? आपके सामने वाक्य है, अशाना सिलाई का काम करती है। फटाफट बता दीजिए इसमें पदबंध क्या हो जाएगा। बिल्कुल सही अड़तीस का जो भी भाई बहन बता रहे हैं आशना सिलाई का काम करती है, इसमें क्रिया पदबंध आपसे पूछ रहा है तो काम करती जो है मित्र ये क्रिया पदबंध हो जाएगी। अड़तीस का right answer option number B बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने क्वेश्चन नंबर उनतालीस, निम्नलिखित में निम्नलिखित वाक्य में रेखांकित किए हुए भाग में कौन सा पदबंध है? यानी वाक्य आपके सामने है, माँ बच्चे को खाना खिला रही है, यानी खिला रही जो है ये कौन सा पदबंध है? फटाफट बता देंगे क्वेश्चन नंबर उनतीस का, उनतालीस का राइट आंसर क्या होगा। बिल्कुल सही उनतालीस का जो भी भाई बहन बता रहे हैं क्रिया पदबंध बिल्कुल सही बता रहे हैं, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है, निम्नलिखित वाक्य में क्रिया पदबंध क्या है? क्रिया पदबंध क्या है? वाक्य आपके सामने है, पक्षी आकाश में उड़ रहे हैं, तो बिल्कुल सही चालीस का जो भी भाई बहन बता रहे उड़ रहे क्रिया पदबंध है, बिल्कुल सही बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ये वाले सभी भाई। क्वेश्चन नंबर इकतालीस आपके सामने है, फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। किसी कार्य के करने या होने का बोध कराने वाले शब्द कहलाते हैं। किसी कार्य के करने या होने का बोध कराने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? क्रिया कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर बयालीस, कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद होते हैं? कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद होते हैं? क्वेश्चन नंबर बयालीस आपके सामने बिल्कुल सही जो भी भाई बहन बता रहे हैं दो प्रकार के, बिल्कुल सही, सकर्मक और अकर्मक। कर्म के आधार पर क्रिया के दो भेद होते हैं, सकर्मक और अकर्मक। Right answer option number D बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस आपके सामने फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। राम ने खाना खाया में खाया होगा में कौन सी क्रिया है? राम ने खाना खाया में खाया होगा में कौन सी क्रिया है? बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, खाया होगा में जो मित्र संदिग्ध भूतकाल है। Right answer option number B जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है।
क्वेश्चन नंबर तैंतालीस आपके सामने फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। एकाकिनी शब्द का लिंग बदलें, एकाकिनी का लिंग बदलना है आपको, फटाफट बता देंगे क्वेश्चन नंबर तैंतालीस का राइट आंसर क्या होगा। बिल्कुल सही, एकाकिनी का जो है मित्र ये पुल्लिंग क्या होगा, एकाकी हो जाएगा। एकाकिनी जो है ये स्त्रीलिंग है, इसका पुल्लिंग एकाकी होगा। Right answer option number C बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है, निम्न शब्दों में पुल्लिंग शब्द कौन सा है, पुल्लिंग शब्द कौन सा है, फटाफट बता देंगे राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल सही सच जो है मित्र ये पुल्लिंग शब्द है, बाकी सब स्त्रीलिंग है। Right answer option number D बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है, सप्ताह में सात दिन होते हैं, प्रयुक्त वाक्य में दिन शब्द है, दिन जो है ये कौन सा लिंग है आपसे पूछ रहा है, फटाफट बता देंगे क्वेश्चन नंबर पैंतालीस का राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल सही पैंतालीस का जो भी भाई बहन बता रहे हैं पुल्लिंग बिल्कुल सही बता रहे हैं, दिन जो है मित्र ये पुल्लिंग शब्द होते हैं। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर छियालीस, निम्न में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है, पुल्लिंग कौन सा है, फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। छियालीस आपके सामने बिल्कुल सही पुल्लिंग जो है सागर जो है मित्र यह पुल्लिंग है, आज्ञा आशा और गरिमा जो है ये स्त्रीलिंग है। तो right answer option number D जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं। नेक्स्ट आपके सामने निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है, कौन सा शब्द पुल्लिंग है, इसका राइट आंसर बता देंगे क्वेश्चन नंबर अड़तालीस। तो बिल्कुल सही अड़तालीस का जो भी भाई बहन बता रहे हैं संचालक बिल्कुल सही, संचालक जो है ये पुल्लिंग शब्द है, इसका स्त्रीलिंग क्या होगा, संचालिका हो जाएगा। Right answer option number D बिल्कुल सही होगा, बाकी तीनों जो है मित्र ये स्त्रीलिंग है। Right answer option number D जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है, फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। इन चार विकल्पों में से तीन समान लिंग के हैं, चौथे असंगत को चुने। तीन जो है समान लिंग के होंगे, एक अलग है, वही आपको बताना है। फटाफट बता देंगे मित्र इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल सही पुल्लिंग जो है उपहार जो है मित्र ये पुल्लिंग है, धातु स्त्रीलिंग है, वायु स्त्रीलिंग है, दया स्त्रीलिंग है, लेकिन उपहार जो है ये पुल्लिंग शब्द है। Right answer option number C जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हो। नेक्स्ट है आपके सामने क्वेश्चन नंबर उनचास, फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। हाथी का स्त्रीलिंग होगा, हाथी का स्त्रीलिंग क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनचास आपके सामने फटाफट बता देंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल सही हथनी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं। नेक्स्ट है आपके सामने क्वेश्चन नंबर पचास, फटाफट बता दो इसका राइट आंसर क्या होगा। व्हील का स्त्रीलिंग क्या होगा।
बिल्कुल सही, भील का स्त्रीलिंग जो है ये भीलनी होगा। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। विद्वान शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? फटाफट आंसर दीजिए मित्र, विद्वान का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो बिल्कुल सही, विद्वान का स्त्रीलिंग जो है ये विदुषी होता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन आपके सामने है, सभी भाई बहन बता देंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। मित्र जिसने वीडियो को लाइक नहीं किया है प्लीज कर दीजिए, हम आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं। अगर आपको कुछ लगती है कि हमारे लिए हेल्पफुल क्लास है तो कम से कम वीडियो को लाइक कर दीजिए मित्र। क्वेश्चन नंबर बावन है आपके सामने, फटाफट बता देंगे। ठठेरा शब्द का लिंग परिवर्तित कीजिए, यानी ठठेरा जो ये पुल्लिंग है इसका स्त्रीलिंग क्या हो जाएगा? बावन का बता देंगे राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल सही ठठेरिन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ये जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं। ऑप्शन नंबर ये वाले सभी भाई बहन सही हो जाएंगे। हम आपको बता दें, अगर आप लोग इसका मित्र पीडीएफ पाना चाहते हैं, अच्छे से पूरा विस्तार से पढ़ना चाहते हैं, तो आप हमारे टेलीग्राम या व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ जाएं, वहां आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। बाकी क्लासेस की बात करें, हिंदी तो शाम सात बजे होती ही है, जीके और साइंस की क्लास शाम साढ़े सात बजे होती है, रीजनिंग की क्लास सुबह दस बजे होती है और मैथ की क्लास दोपहर साढ़े बारह बजे होती है। सभी क्लास की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम व्हाट्सएप दोनों पर मिलती है। तो मित्र आज की क्लास आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। जो भाई बहन हमारे साथ नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आज की क्लास आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। तो मित्र आज की इस वीडियो में बस इतना ही। सभी को बाय बाय, सभी को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।